Hello friend, welcome to my channel. Design को तैयार करने के लिए साढ़े चार इंच चौड़ा हमने एक लंबा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई एक साइड से उन्नीस इंच है, तो आपको इसका डबल लेना है। कपड़े के पीछे हमने इस्त्री की सहायता से बकरम को चिपकाया है। अब हम एक इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ किनारे की साइड में लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें कपड़े के दूसरे साइड में भी सिलाई कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए फ्रेंड, दोनों साइड में हमने कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई कर ली है। अब हम इस कपड़े को अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर की साइड से सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय इस बात का आपको ध्यान रखना है, किनारे की साइड में हल्का सा हमारा दूसरे कलर का कपड़ा दिखना चाहिए। इस तरीके से आप कपड़े में मार्केट जैसा पाइपिंग इजीली तैयार कर सकती हैं। तो ये देखिए, कपड़े की एक साइड में हमने ऐसे पाइपिंग बना ली है। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरी साइड में भी कपड़े को फोल्ड करके हमें ऐसी पाइपिंग बना लेनी है। कपड़े की दोनों साइड में सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें इस कपड़े की कटिंग करनी है। कटिंग करने से पहले फ्रेंड, कपड़े की चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। तो ये देखिए, कपड़े की चौड़ाई साढ़े तीन इंच है। जितना हमने कपड़े की चौड़ाई ली है उतना हमें कपड़े की लंबाई ऐसे नापना है और टिक लगा देना है। तो ये देखिए, साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे ऐसे हम टिक लगा लेंगे पूरे कपड़े में। साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाने के बाद अब जहां हमने टिक लगाया है वहां से हमें कपड़े को कट कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने टिक लगाया है तो कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम इसे अच्छे से कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से जहाँ जहाँ हमने टिक लगाया है वहाँ से हमें कपड़े को कट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने ऐसी आठ नौ कटिंग कर ली है। अब हम इस कपड़े को फोल्ड करके डिज़ाइन बनाएंगे, लेकिन उसके लिए हमें गोंद लेना है। गोंद को हम कपड़े के ऊपर ऐसे लगाएंगे।
कपड़े के ऊपर गोंद को हमने अच्छे से लगा लिया है। अब दोनों साइड से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। इस साइड से भी हमें फोल्ड कर लेना है कपड़े को। तो ये देखिए फ्रेंड, कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमने डिजाइन बना लिया है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो ये देखिए ऐसे हमें सिलाई चला लेनी है, जिससे हमारा डिजाइन हमेशा के लिए परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। दूसरे साइड में अब हम सिलाई चला लेंगे। जो बीच वाला फ्रेंड हमारा वाइट कलर का कपड़ा है, उसके दोनों साइड में हमें सिलाई चला लेनी है। अब ये देखिए सुई धागा की मदद से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके दोनों साइड से अच्छे से लॉक कर देंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजीली तैयार कर सकती हैं। अब हम धागे को पीछे की साइड से अच्छे से लॉक कर देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सेम साइज का हमें ऐसी आठ नौ डिजाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमने ऐसी आठ नौ डिजाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। तो फ्रेंड आस्तीन की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने आस्तीन की लंबाई साढ़े अठारह इंच ली है और इसकी चौड़ाई एक साइड से साढ़े छः इंच है। अब हमें एक लंबा सा बकरम लेना है। बकरम की लंबाई आस्तीन की चौड़ाई के बराबर है और बकरम की चौड़ाई दो इंच है। इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपकाने के बाद किनारे की साइड से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब जो हमारा आस्तीन का कपड़ा है हम उसे ओपन करेंगे और बकरम को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और कपड़े को सीधा करेंगे। कपड़े को सीधा करते हुए हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद किनारे के साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। दोनों साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हम आस्तीन के कपड़े को ऐसे उल्टा करेंगे, फिर यहाँ से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड आपको साढ़े तीन इंच की चौड़ाई नापकर कपड़े को फोल्ड करना है। ये देखिए साढ़े तीन इंच की चौड़ाई पे हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और थोड़ी सी दूरी पे हम फिर से कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके किनारे के साइड में सिलाई चला देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से थोड़ी थोड़ी दूरी पे कपड़े को फोल्ड करके हम ऐसे सिलाई चलाते हुए चार लंबी लाइन वाली ऐसी डिजाइन बना लेंगे। अब जो फ्रेंड हमारा ये वाला डिजाइन था, इसे हमें आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, आस्तीन के कपड़े को ओपन करेंगे और सबसे पहले हम यहाँ पर डिजाइन को ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। बीच में हमें सिलाई चलानी है। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे डिजाइन को हमें यहाँ पर लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे डिजाइन को इस तरीके से लगाते हुए हमने इसके ऊपर सिलाई चला ली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। सारे डिजाइन को आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करने के बाद अब हमें बीच में से डिजाइन को ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, सुई धागा की मदद से हम डिजाइन को ऐसे ज्वाइंट करेंगे। यहाँ से हमें दोनों डिजाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लेना है ऐसे। अब हम पीछे की साइड से धागे को लॉक कर देंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे। फिर डिजाइन के दूसरे साइड में भी हम धागे की मदद से डिजाइन को लॉक कर देंगे। इस तरीके से आपका डिजाइन हमेशा के लिए परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। अब हम यहाँ से धागे को लॉक करके धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से सारे डिजाइन को हमें अच्छे से ज्वाइंट कर लेना है। सारे डिजाइन को ज्वाइंट करने के बाद अब हमें सुई धागा के मदद से या फैब्रिक ग्लू के मदद से डिजाइन में ऐसे मोती को लगा देना है, जिससे हमारा डिजाइन और भी सुंदर लगेगा। तो इसी के साथ फ्रेंड हमारा डिजाइन बन के कंप्लीट हो चला है। आपको ये डिजाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.